वेलो दोस्तो वेलकम टो टुप्टिस किचिन माजिक और आज मैंने बनाई है आपके लिए चीज चिली टोस्त ये एक प्यॉर वेज रेसीपी है और आप इसे बिल्कुल घर में बना सकते हैं देखिए लग रही है ना एकदम टेम्टिंग एकदम यमी दोस्तो ये बिल्कुल चीज चिली टोस्त है बिल्कुल यमी भात ही लज़िज लगता है और आप इसे बिल्कुल घर में जल्दी जल्दी से बना सकते हैं बहुत कम टाइम में बन जाती है चलिए देखते हैं इसे हम कैसे बनाएंगे ये हैं स्टेप्स, स्टेप्स और इंग्रीडियन्स पैने चीज क्यूब को हम अच्छे से ग्रेट कर लेंगे इस तरह से, इसमें मिलाएंगे हम कटा हुआ थनिया याने की कोरियांडर, कटी हुई हरी मिर्ज याने की ग्रीन चिली, कटी हुई ग्रीन कैपसिकम याने की शिमलाई मिर्ज, इस तरह से हम मिला लेंगे मिलाएंगे हम कटा हुआ लहसून याने की गालिक थोड़ा सा मक्खन याने की बटर अगर बटर जो है आपका थंडा है तो इसे ग्रेट कर लीजी इस तरह से और पूरा मिक्सचर को ठीक से मिक्स कर लीजी चीज चिली मिक्सचर बिल्कल रेडी है चलिए बनाते हैं चीज चिली टोस्ट एक पैन में हम ब्रेट को इस तरह से रखेंगे आप कोई भी ब्रेट ले सकते हैं वाइट या फिर मिक्स क्रेंड की जैसे ही ये एक साइड टोस्ट होती है इसे हम ट्लेट में ट्रांस्टर कर लेंगे इस तरह से एक ही साइड को हम रोस्ट करेंगे अभी के लिए जो हमारी टोस्ट की हुई साइड है उस पर हम चीज चिली मिक्सचर इस तरह से रख देंगे इसे स्पून की मदद से अच्छी से स्प्रेड कर लीजिएगा लेकिन बॉर्डर तक ना हो ये ध्यान रखेगा क्योंकि चीज मेल्ट होगा तो फिर नीचे गिरेगा इस तरह से हम अच्छी सी गाड़ी सी चीज चिली मिक्सर की लेयर जो है हमारे bread पर spread कर देंगे अब हम इसे pan में रख देंगे ताकि जो नीचे की side है वो भी toast हो जाए इसे हम lid से cover कर देंगे ताकि जो हमारा cheese है वो भी साथ साथ में melt हो जाए देखिए almost cheese melt हो चुका है हम check कर लेंगे नीचे की side है वो भी brown हो चुकी है टोस्ट हो चुकी है इसे हम पैन से नीचे निकाल लेंगे एक प्लेट में रांस्फर कर लेंगे इस तरह से और इसकी जो साइड्स है ये हम काट लेंगे देखिए ऐसे इसे हम बीच में से भी डाइगनली काट लेंगे इस तरह से और हमारी चीज चिली टोस्ट जो है अगर आपको चीज बहुत पसंद है, तो ये रेसिपी आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है, आपको ये खा के बहुत मसा आएगा, उमीद है कि आप इसे घर पे ट्राइ करेंगे और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ इंजॉय करेंगे, मुझे बहुत खुशी है दोस्त